हेलो स्टूडेंट्स, Vikkipedia चैनल में आपका स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने exercise 8.1 question number 1, 2, 3 और 4 के बारे में डिस्कस किया था, जिसमें 3 और 4 क्वेश्चन मैंने होमवर्क के रूप में दिए थे, ठीक है। और मैंने बोला था कि जिन बच्चों के जो बच्चे हमें कमेंट होमवर्क का आंसर देंगे हम उनका नाम वीडियो में लेंगे। स्टूडेंट्स, कोरोना वायरस हमारे पूरी दुनिया में फैल चुका है, तो आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होइए। हम आपका डेली बाय डेली वीडियो को अपलोड कर रहे हैं और जो स्टूडेंट्स हमसे नए जुड़ रहे हैं तो वो हमारी वीडियो को देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे उनको डेली के डेली नोटिफिकेशन मिल सके और उनका पाठ्यक्रम पूरा हो सके। देखते रहिए Vikkipedia चैनल। जय हिंद। आइए हम सबसे पहले वीडियो होमवर्क को कर लेते हैं, उसके बाद हम टॉपिक की आज स्टार्टिंग करेंगे। उन फ्रेंड उन स्टूडेंट्स को बहुत बहुत बधाई जिसमें मेरे पास व्हाट्सएप के माध्यम से और यूट्यूब पर कमेंट्स भी मिले मुझे, कृतिका जैन और दिव्यांशी, जिन्होंने मुझे प्रश्न को प्रश्नों के आंसर बिल्कुल स्पष्ट और सही लिखे। उन बच्चों को बहुत बहुत बधाई। ठीक, मैं उनके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। आइए उन प्रश्नों को एक बार नज़र डालें जो हमने पिछली वीडियो में दिए थे। यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री जो लिखा है, यहाँ जो क्वेश्चन नंबर थ्री लिखा है, यदि साइन ए बराबर तीन बट्टे चार तो कॉस ए और टेन ए का मान परिकलित कीजिए। तो यहाँ पर साइन ए बराबर तीन बट्टे चार तो लंब बट्टे कर्ण लिखा है, यानी लंब हो गया तीन और कर्ण हो गया चार। हमने आपको बताया था कि अगर दो भुजाएं दी हैं किसी ट्रायंगल के अंदर तो पाइथागोरस प्रमेय लगाकर हम तीसरी भुजा को ज्ञात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए हमने तीसरी भुजा को ज्ञात किया, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। यहाँ पर देखिए चार का वर्ग तीन का वर्ग यानी सोलह और नौ, आधार का वर्ग ये तो चल ही रहा है, ये तो हमें ज्ञात ही करना। सोलह में से नौ घटाए सात बचे, अंडर रूट सेवन हो गया आधार, ठीक है। अब ये अंडर रूट सेवन आ गया, हमें निकालना क्या था, कॉस ए और टेन ए का मान निकालना था। कॉस ए बराबर आधार बट्टे कर्ण होता है, इसे अंडर रूट सेवन बट्टे फोर बोलते हैं, और टेन ए बराबर लंब बट्टे आधार होता है, इसे अंडर रूट तीन बट्टे सात बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमने क्वेश्चन नंबर फोर दिया था, ठीक। मैं उन बच्चों से भी कहना चाहूँगा जो वीडियो को देख रहे हैं लेकिन वो क्वेश्चन को नहीं लगा रहे, लेकिन जब तक आप नहीं लगाओगे तो आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। आप जैसा भी आता है आप वैसा करिए, अगर आपका क्वेश्चन सही जाता है तो मैं आपका नाम अपनी वीडियो में अवश्य लूँगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, यदि यदि पंद्रह कॉट ए बराबर आठ, तो कॉट ए बराबर आठ बट्टे पंद्रह, ठीक है। मैंने लाल बट्टे कक्का लिखा है, यहाँ देखिए साइन कॉस टेन, ठीक है, टेन का उल्टा होता है कॉट, तो ये हो जाएगा आधार बट्टे लंब, ठीक है, आधार बट्टे लंब यानी आधार आठ हो गया और लंब क्या हो गया पंद्रह हो गया, तो आधार आठ और लंब पंद्रह हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हमें एक भुजा ज्ञात करनी जिसे हम कर्ण कहते हैं। पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, ठीक है। यहाँ पर लंब का वर्ग क्या पंद्रह धन आठ का वर्ग, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस होते हैं और आठ का होता है चौंसठ, इन दोनों को ऐड किया तो टू एट्टी नाइन मिला। टू एट्टी नाइन किसका स्क्वायर रूट होता है, टू एट्टी नाइन सेवनटीन का स्क्वायर रूट होता है, ठीक है। तो कर्ण बराबर सत्रह। अब यहाँ पर हमें जो वैल्यू निकालनी थी इस क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर, साइन ए और सेक ए, ठीक है, साइन ए और सेक ए का मान निकालना था। साइन ए होता है लंब बट्टे कर्ण, तो लंब पंद्रह है और ये सत्रह निकल के आया, तो यहाँ पर सत्रह लिख देंगे, ठीक है। और सेक ए बराबर कर्ण बट्टे आधार निकल के आया, तो सेक ए बराबर सत्रह बट्टे आठ आया, ठीक है। ये ये आपका आंसर हो गया, ठीक। और आप हमारे पाठ्यक्रम से जुड़िए, ठीक। कोरोना वायरस पूरी दुनिया में फैल चुका है, संग एकदम बहुत बुरी तरीके से ये फैल रहा है, तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अनुसार ई लर्निंग क्लासें भी चल रही हैं, ठीक है। हम डेली हम डेली videos टेंथ क्लास की दे रहे हैं, आप हमारे चैनल से जुड़िए जिससे, और चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे आपको डेली वीडियो मिल सके और आपके पाठ्यक्रम में कोई व्यवधान ना हो। क्वेश्चन नंबर फाइव हमने किया है। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए यहाँ पर यदि सेक थीटा बराबर तेरह बट्टे बारह लिखा है हो तो अन्य सभी त्रिकोणमिति अनुपात को परिकलित कीजिए। अब यहाँ देखिए जरा सेक थीटा बराबर तेरह बट्टे बारह लिखा है, ये सेक की जो पोजीशन होती है वो होती है कर्ण बट्टे आधार। यहाँ पर मैंने कर्ण तेरह लिखा और बारह लिखा। मैं बार बार बोलता हूँ अगर पाइथागोरस के अंदर, अगर त्रिकोणमिति के अंदर और ट्राइंगल में दो भुजाएं दी हैं और तीसरी भुजा अज्ञात है तो उसे हम पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग ज्ञात कर लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर ज्ञात किया है पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, या लिखा है तेरह का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन बारह का वर्ग, ठीक है। तेरह का स्क्वायर होता है वन सिक्सटी नाइन और आधार का यानी इसका होता है बारह का स्क्वायर। ये वन सिक्सटी नाइन बराबर लंब का स्क्वायर धन एक सौ चवालीस, एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चवालीस को हमने निकाल दिया, ट्वेंटी फाइव बचा, तो लंब का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव यानी ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट हो जाएगा फाइव, यानी हमारा जो लंब आया है वो पाँच आया। अब यहाँ पर साइन थीटा की हमने पोजीशन लगाई लंब बट्टे कर्ण, तो ये होता है पाँच बट्टे तेरह। और नेक्स्ट, और यहाँ लिखा था हो तो अन्य सभी त्रिकोणमिति अनुपात ज्ञात कीजिए। सारे त्रिकोणमिति अनुपात जो होते हैं वो छः होते हैं, तो जिसमें से एक उन्होंने हमें बता दिया, बाद बाकी शेष पाँच रह गए, तो उन पांचों को हमने यहाँ पर लिखा है। साइन थीटा बराबर लंब बट्टे कर्ण पाँच बट्टे तेरह, कॉस थीटा बराबर आधार बट्टे कर्ण ये बारह बट्टे तेरह, टेन थीटा बराबर लंब बट्टे आधार ये पाँच बट्टे बारह, कोसेक थीटा बराबर कर्ण बट्टे लंब अर्थात तेरह बट्टे पाँच, कॉट थीटा बराबर आधार बट्टे लंब बारह बट्टे पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया।
ठीक है, अगर नहीं समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी प्रॉब्लम को अगली वीडियो में ज़रूर बताएंगे और आपकी कोशिश करेंगे कि आपके प्रश्न को समझाने की। यहाँ देखिए question number six, question number six में यदि कोण ए और कोण बी न्यून कोण हो, ठीक है, तो जहां कॉस ए बराबर कॉस बी हो तो दिखाएं कोण ए बराबर कोण बी। अब सबसे पहले हम कोण, सबसे पहले हम न्यून कोण पर डिस्कस करेंगे। न्यून कोण होता क्या है। यहाँ लिखा है कोण ए और कोण बी न्यून कोण है। न्यून कोण क्या होता है? देखिए कोण आपने पढ़े थे क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ में, न्यून कोण, अधिक कोण, समकोण, शीर्षाभिमुख कोण, ऋजु कोण, ठीक है, संपूरक कोण, कोटिपूरक कोण, ये सारे कोण हमने क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ में पढ़ते हुए आए हैं। लेकिन यहाँ पर सिर्फ न्यून कोण की बात आ रही है तो हम सिर्फ न्यून कोण के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए न्यून कोण होता है जो कोण नब्बे अंश से छोटा होता है उसे हम कहते हैं न्यून कोण। ठीक है, जो कोण नब्बे अंश से छोटा होता है उसे कहते हैं न्यून कोण, और नब्बे से बड़े वाले को कहते हैं अधिक कोण, और नब्बे को नब्बे अंश के कोण को कहते हैं समकोण। ठीक है, तो आप न्यून कोण पर थोड़ा फोकस करिए। मैं यहाँ पर देखो बताने की कोशिश कर रहा हूँ, न्यून कोण होता है नब्बे अंश से छोटा। अब जरा यहाँ देखिए, समकोण, समकोण त्रिभुज के अंदर, समकोण त्रिभुज के अंदर ये 90 डिग्री है, ठीक है, और इन्होंने क्या लिखा है, कोण ए और कोण बी दोनों कैसे हैं, न्यून कोण है। तो मैंने यहाँ पर सी लिखा, ये तो समकोण हो गया। कोण ए यहाँ पर रखा और कोण बी यहाँ रखा, क्योंकि एक नब्बे हो गया, ये दोनों छोटे हैं। बात मेरी समझ में आ रही है? थोड़ा पकड़ने की कोशिश करना। यहाँ पर कोण ए है और ये कोण बी है। यहाँ पर हम ना बी को लिख सकते हैं, यहाँ बी नहीं लिख सकते, यहाँ लिख सकते हैं, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश होता है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश होता है। अब ये नब्बे हो गया तो ये दोनों का योगफल नब्बे से छोटा होगा। दोनों का योगफल कितना है, नब्बे, सॉरी दोनों, दोनों का योगफल नब्बे है, लेकिन एक कोण दोनों का योगफल नब्बे, एक अस्सी हो, एक दस हो, एक तीस हो, एक पचास, एक तीस हो सकता है, एक साठ हो सकता है, एक पचास हो सकता है, एक चालीस हो सकता है, लेकिन टोटल तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश होता है। तो इसी प्रकार हमने ये कोण ए और कोण बी को दोनों को कहाँ रखा है, न्यून कोण में रखा है। यहाँ पर भी देखिए मैंने दो चित्र बनाए हैं, एक या इस एक कोण ए के लिए बनाया है, ये ए के लिए है और ये बी के लिए। यहाँ पर बी यहाँ रखा है और ए यहाँ रखा है। अब प्रश्न को जरा फिर से मैं एक बार पढ़ रहा हूं जिससे आपको समझ में आ जाए। यदि कोण ए और कोण बी न्यून कोण हो, जहां कॉस ए बराबर कॉस बी हो, तो दिखाओ कोण ए बराबर कोण बी। ठीक है, न्यून कोण की आपको डेफिनेशन समझ में आ गई। मैंने यहाँ पर दो डायग्राम बनाए हैं, एक को मैंने नीचे लिखा है एंगल ए यहाँ पर लिखा है, फिर इसको एक रोटेट कर दिया, यानी ए को ऊपर पहुंचा दिया और बी को नीचे पहुंचा दिया। ठीक है, तो इसको हमने इस तरीके से लिखा है।
अब यहाँ देखो कॉस ए बराबर कॉस बी, ये पोजीशन हमें गिवन है, ये दे रखी है कॉस ए बराबर कॉस बी। अब यहाँ देखो कॉस ए की यहाँ से लिखेंगे आधार बट्टे कर्ण, ये पोजीशन होती है। कॉस ए की वैल्यू कितनी है, ये भुजा है ए सी, मैंने ये लिखा ए सी बट्टे ए बी, और कॉस बी में है आधार बट्टे कर्ण, इसकी इसकी पोजीशन है बी सी बट्टे ए बी, क्योंकि बी सी इसका आधार है और कर्ण इसका ए बी है। बी ए बी से ए बी हमने कैंसिल कर दिया, ये दोनों भुजाएं आपस में बराबर हो गई, ए सी बराबर बी सी। अब यहाँ देखिए ए सी बराबर बी सी, ए सी बराबर बी सी, ठीक है। क्लास नाइन्थ के अंदर हमने एक थ्योरम पढ़ी थी, जब किसी त्रिभुज की सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं तो उनके सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं। अब उनकी सम्मुख भुजाएं ये वाली है, ये है, तो इसके सामने का जो एंगल आएगा वो ये होगा और इसके सामने की जो एंगल आएगा वो ये होगा। ये दोनों आपस में कोण कैसे होंगे, बराबर होंगे। इसमें भी ऐसे ही होगा, इसके सामने का एंगल ये और इसके सामने का एंगल, इस भुजा के सामने का कोण ये होगा, ये दोनों आपस में कोण बराबर होंगे तो कोण ए बराबर कोण बी। आपको बात समझ में आ गई। अगले क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो लिखा है कॉट थीटा बराबर सात बट्टे आठ, ठीक है। यहाँ पर देखिए कॉट थीटा बराबर सात बट्टे आठ लिखा है, तो लिखा है one plus sine theta into one minus sine theta upon one plus cos theta one minus cos theta की वैल्यू को हमें निकालना है, और लिखा है कॉट स्क्वायर थीटा बराबर क्वेश्चन मार्क। यानी दो क्वेश्चन यहाँ पर दिए हुए हैं हमें क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर, ठीक है। अब कॉट थीटा बराबर सात बट्टे आठ होता है, मैंने बताया था आधार बट्टे लंब होता है सात, सेवन अपॉन एट, यानी कॉट थीटा बराबर सात बट्टे आठ, अर्थात कॉट थीटा की जो वैल्यू होती है वो आधार बट्टे लंब की होती है। हमने पहले भी बता चुके हैं, अगर किसी त्रिभुज के अंदर दो भुजाएं ज्ञात हैं तो तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए पाइथागोरस थ्योरम का हम प्रयोग करते हैं। हमने यहाँ पाइथागोरस थ्योरम का प्रयोग करके यहाँ पर कर्ण जो है, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, कर्ण का वर्ग बराबर आठ का वर्ग धन सात का वर्ग अर्थात आठ अट्ठे चौंसठ और सात का वर्ग फोर्टी नाइन है, तो कर्ण का वर्ग बराबर एक सौ तेरह हो गया। यहाँ कर्ण बराबर रूट एक सौ तेरह आया, ठीक है। यहाँ पर ये कर्ण आ गया रूट एक सौ तेरह, ठीक है, रूट एक सौ तेरह हमें कर्ण मिल गया। अब इसके बाद यहाँ देखिए हमें जो वैल्यू चाहिए इस क्वेश्चन पहला वाला हम पार्ट को सॉल्व कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम लिखा है one plus sine theta into one minus sine theta upon one plus cos theta into one minus cos theta. तो यहाँ पर साइन थीटा और कॉस थीटा की हमें वैल्यू चाहिए, तो साइन थीटा हमने वैल्यू यहाँ निकाली लंब बट्टे कर्ण अर्थात आठ बट्टे अंडर रूट एक सौ तेरह। कॉस थीटा आपका आधार बट्टे कर्ण, यहाँ पर वैल्यू लगाई सात, सेवन अपॉन रूट एक सौ तेरह, ठीक। ये दो वैल्यू है साइन थीटा और कॉस थीटा की। अब यहाँ पर हमने इस क्वेश्चन को लिखा one plus sine theta into one minus sine theta, one plus cos theta into one minus cos theta.
यहाँ पर हमने साइन थीटा की वैल्यू लिखी रूट एट अपॉन रूट एक सौ तेरह माइनस एट अपॉन रूट एक सौ तेरह, ये दोनों वैल्यू यहाँ लिखी। फिर यहाँ पे लिखी one plus seven upon root एक सौ तेरह, one minus seven upon root एक सौ तेरह, ठीक है। यहाँ पर एक फॉर्म तैयार होती है जिसे हम लगातार सेवन्थ एट्थ नाइन्थ में भी हमने हम पढ़ के आए हैं। मैं यहाँ पर इस फॉर्म को बता दे रहा हूँ, ये फॉर्म हमने पढ़ी है A square minus B square बराबर ए माइनस बी और ए प्लस बी, ये फॉर्म हम पढ़ चुके हैं। अब यहाँ देखिए A plus B A minus B, ये फॉर्म तैयार होती है ए प्लस बी और ए माइनस बी की, नीचे भी यही फॉर्म तैयार होती है, तो ये बन जाएगा A square minus B square. तो A square minus B square upon, यहाँ पर भी देखिए A square minus B square की ये फॉर्म बन रही है, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पर एक का वर्ग तो एक ही होगा, आठ का वर्ग चौंसठ और रूट एक सौ तेरह का स्क्वायर रूट हो, रूट स्क्वायर होगा एक सौ तेरह, one minus forty nine upon एक सौ तेरह लिखा है। फिर यहाँ पर देखिए हमने एलसीएम लिया एक सौ तेरह एकम एक सौ तेरह माइनस सिक्सटी फोर अपॉन एक सौ तेरह। यहाँ पर भी देखिए हमने एलसीएम लिया नीचे एक मानकर एक सौ तेरह माइनस उनचास अपॉन एक सौ तेरह, ठीक है। यहाँ पर जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो 113 से 113 कैंसिल हो जाएगा। अब जो हमारे पास शेष बचती है वैल्यू वो बचती है उनचास बट्टे चौंसठ। यही इस पूरे पार्ट का आंसर है forty nine upon sixty four. Next इसका पार्ट था cot square theta, question number seven का पार्ट कॉट स्क्वायर थीटा। अब कॉट स्क्वायर थीटा में जो हमें ज्ञात करना था, क्या ज्ञात करना था, कॉट थीटा बराबर होता है कॉस थीटा बट्टे साइन थीटा, जो हमने पहली वीडियो में आपको बताया था ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, trikonmiti इंट्रोडक्शन में हमने आपको trikonmiti रेशियो के जो फॉर्मूले बताए थे उसमें ये फॉर्मूला बताया था कॉट थीटा बराबर कॉस थीटा बट्टे साइन थीटा। तो यहाँ पर स्क्वायर लगा है तो कॉस पर और साइन पर दोनों पे स्क्वायर हम लगा देंगे। अब यहाँ पर कॉस की जो वैल्यू है वो यहाँ से लिखेंगे सेवन अपॉन रूट एक सौ थर्टीन, सेवन अपॉन रूट एक सौ थर्टीन का इसको होल स्क्वायर हो गया, और साइन थीटा की जो वैल्यू है वो है एट अपॉन रूट एक सौ थर्टीन। यहाँ पर भी हमने एट अपॉन रूट एक सौ थर्टीन रखा, होल स्क्वायर दोनों पे लगाए, यहाँ इसका होल स्क्वायर हो जाएगा फोर्टीन अपॉन रूट एक सौ तेरह, सॉरी रूट यहाँ से हट जाएगा क्योंकि यहाँ पर वर्ग लगा है, यहाँ पर भी एट, यहाँ से भी रूट हट जाएगा। अब ये दोनों आपके कैंसिल हो जाएंगे, एक सौ तेरह से एक सौ तेरह कैंसिल हो जाएगा, ये भी कैंसिल हो जाएगा। अब हमारे पास जो शेष बच रहा है वो बचा है फोर्टी नाइन अपॉन सिक्सटी फोर, ठीक है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर जो आपका एट है, ये मैं होमवर्क के रूप में, वीडियो होमवर्क के रूप में दे रहा हूँ। जो बच्चे हमें बताएंगे उनका नाम हम सबसे पहले वीडियो में अपने टॉपिक शुरू करने से पहले ही उनका हम नाम लेंगे, ठीक है। ये जो बच्चे हमें बताएंगे, यहाँ पर देखिए थ्री कॉट ए बराबर चार, इस क्वेश्चन को समझ लीजिए। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर क्या है, थ्री कॉट ए बराबर चार, कॉट ए बराबर चार बट्टे तीन। अब यहाँ पर हमें निकालना है one minus tan square A बट्टे one plus tan square A, ठीक, और फिर बराबर करके cos square minus sine square. प्रश्न को समझने की कोशिश करना। यहाँ पर जो पोजीशन है टेन, हमें हमें यहाँ पर क्या निकालना है, पहले तो कॉट ए लिखा है तो टेन ए की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि कॉट और टेन कैसे होते हैं, अपोजिट होते हैं। जैसे ये चार बट्टे तीन लिखा है तो टेन की वैल्यू क्या हो जाएगी, तीन बट्टे चार, ठीक। और यहाँ पर कॉस और साइन की वैल्यू निकालनी है और फिर उसके बाद कैलकुलेशन करनी है। अगर इन दोनों की वैल्यू आपस में समान आती है, बराबर इक्विवेलेंस है दोनों, तो आपका क्वेश्चन सही है, ठीक है। आप अपनी प्रॉब्लम, आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और जिसका आंसर सही होगा उसका हम नाम वीडियो में लेंगे। देखते रहिए Vikkipedia चैनल। जय जिनेंद्र, जय हिंद, जय भारत।